सिर्फ 10 दिन बचे हैं iOS 17 और बाकी सारे सॉफ्टवेयर हम लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन iOS 17 के कंफर्म फीचर्स हम लोगों को पता चल गए हैं, जो मैं आप लोगों को आज की वीडियो में बताने वाला हूं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दो, क्योंकि सारी लेटेस्ट वीडियोस आप लोगों को इस चैनल पे सबसे पहले मिलती है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला सबसे बड़ा फीचर वो रहेगा एक्सेसिबिलिटी में, जो कि एप्पल ने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है, जो एप्पल iOS 17 बताने के टाइम पे भी हम लोगों को एक्सप्लेन करेगा। तो जो भी लोग हियरिंग प्रॉब्लम फेस करते हैं या फिर विजन प्रॉब्लम या फिर स्पीकिंग प्रॉब्लम फेस करते हैं, उनके लिए कुछ एक्सेसिबिलिटी फीचर्स है मल्टीपल ऐप्स के लिए, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि कॉलिंग, मैसेजिंग, फोटोज, इन सारी चीजों को लेकर। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फोटोज। तो यहाँ पे जो है एप्पल ने इसको थोड़ा बड़ा कर दिया, मतलब अगर नॉर्मल लैंग्वेज में मैं बात करूं तो यहाँ पे जूम कर दिया ताकि इजीली जो है एक्सेसिबल हो पाए ये सारी चीजें और ये सारे ऐप्स। जैसे कि हम लोग बैक करते हैं दूसरे तरीके से आईफोन में, अब आपको यहाँ पे जो एक बैक का बटन देखने के लिए मिलता है डेडिकेटेड फोटो सेक्शन में, और आप इजीली फोटो स्क्रॉल कर सकते हो। और ये ऐसा नहीं है कि आपको iOS 17 में ऐसा देखने के लिए मिलेगा। जो लोगों को ये प्रॉब्लम है, अगर वो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो वो ऐसे पर्टिकुलर ऐप पे जो है स्विच कर सकते हैं, मतलब उनको जो है टॉगल की ऑन करनी पड़ेगी। उसके बाद सेम चीज आपको यहाँ पे जो है कैमरा में देखने के लिए मिलेगी, आपको टेक फोटो और बैक का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, ताकि आप लोग इजीली फोटोज को क्लिक कर पाओ और आप जो है अपने आईफोन से प्रॉपरली जो है फोटोज ले पाओगे। सेम चीज यहाँ पे आपको जो है कॉल के लिए भी देखने के लिए मिलती है। बेसिकली सब कुछ जूम कर दिया, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो मॉम और ये सारी चीजों के जो कॉन्टैक्ट्स है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी है, और साथ में नीचे एक डेडिकेटेड बैक बटन है। तो ये जो है कॉल्स का है। म्यूजिक एप्लीकेशन भी आप लोगों को यहाँ पे जो है ऐसा देखने के लिए मिलता है, और साथ ही साथ मैसेजेस ऐप में भी। उससे भी बड़ी चीज यहाँ पे आपको जो है क्या मिलने वाली है नए फीचर्स में, मैग्नीफायर में, स्पीकिंग में, लिसनिंग में एप्पल ने एक नया फीचर यहाँ पे ऐड किया है जिसको बोलते हैं हम यहाँ पे फ्रेजेस। तो आप जो भी अगर आप बोल नहीं सकते आप टाइप कर सकते हो फेस टाइम के टाइम पे, वीडियो कॉल के टाइम पे, वो चीज़ आपके लिए जो है कन्वर्ट की जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। उसके बाद iOS 17 के बहुत सारे फीचर्स आने वाले हैं। सबसे बड़ा फीचर है कंट्रोल सेंटर, जो कि कंफर्म हो चुका है। ये कंट्रोल सेंटर को यूज करते करते बहुत टाइम हो गया एंड ऑनेस्टली थोड़ा सा बोरिंग हो गया। ये यूज करने में तो बहुत ज्यादा आसान है as compare to Android phones, लेकिन थोड़ा बहुत शफल तो हम भी डिजर्व करते हैं। तो यहाँ पे एप्पल जो है कंट्रोल सेंटर को रीडिजाइन कर रहा है एंड उससे भी बड़ी चीज हमको कस्टमाइज करने का ऑप्शन देगा। आप अपने तरीके से जो है चीजों को कंट्रोल सेंटर में कस्टमाइज कर पाओगे, जो कि बहुत ज्यादा अच्छी चीज है। उसके बाद साथ ही साथ अगर मैं लॉक स्क्रीन की बात करूं तो एप्पल विजेट्स में तो बहुत सारे अपडेट्स लाएगा ही, लेकिन अब आपको जो है एक हॉरिजॉन्टल लॉक स्क्रीन देखने के लिए मिलेगी, जिसके अंदर आप नोटिफिकेशंस और वेदर डाटा को भी जो है अपडेट कर सकते हो। मतलब यहाँ पे आपको जो है सारे अपडेट्स हॉरिजॉन्टली जो है आपकी लॉक स्क्रीन पे देखने के लिए मिलेंगे। बहुत लोग फोन ऐसे रखते हैं या कुछ लोग अगर वर्टिकल भी रखते हैं, तो मतलब बेसिकली एक नया अपडेट है जो आपको iOS 17 में देखने के लिए मिलेगा। बाकी कुछ ऐप्स भी हैं जिनका हम लोग बहुत कम यूज करते हैं, जैसे कि वॉलेट, शेयर प्ले, एयर प्ले, इनमें आपको जो है थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट्स देखने के लिए मिलेगी, तो उसका भी हम लोगों को जो है iOS 17 में वेट रहेगा। एक ऐसा ऐप एप्पल लेकर आ रहा है iOS 17 में, जर्नलिंग ऐप, जिसमें आप बहुत सारी चीजें जो है कर सकते हो। अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो आप लोगों ने कहां कहां आज विजिट किया, आपने क्या किया, कितना वर्कआउट किया, बेसिकली एक जर्नल जो हम लोग लिखते हैं वो आप जो है सारी चीज कर पाओगे। और मेरे को लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग ऐप होने वाला है और ये iOS 17 का एक बहुत बढ़िया फीचर हो सकता है। तो यहाँ पे जो है आपको ऐप में आपकी activities, reflection, locations, mood, daily entry, आप कुछ भी यहाँ पे कर सकते हो। तो इस ऐप की मेरे को लगता है इंडियन कंज्यूमर्स को स्पेशली बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो इसका भी हम लोगों को जो है यहाँ पे वेट रहेगा। सीरी में आपको जो है डायनेमिक आइलैंड देखने के लिए मिलेगा। वैसे तो आईफोन यूजर सीरी सिर्फ पहली बार यूज करता है जब नया फोन लेता है, उसके बाद सालों साल कोई भी सीरी यूज नहीं करता। और सीरी का जो आइकन है वो बीच में घूमता रहता है, बहुत ज़्यादा अनोइंग है, तो उसको जो है एप्पल डायनेमिक आइलैंड में शिफ्ट कर रहा है। और इस बार डायनेमिक आइलैंड लाइव एक्टिविटीज़ में बहुत सारे अपडेट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। और भी बहुत सारे अपडेट्स हैं जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताए थे, वो सेम चीज़ें रिपीट करने का कोई भी फायदा नहीं है, तो आप लोग वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.